हेलो दोस्तों, अगर आपको भी अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे कुछ इस बड़ा टाइप का टाइमर चाहिए तो आपको इस कुछ सेटिंग करनी पड़ेगी आपके कंप्यूटर में, तो जिससे ये आपके कंप्यूटर में आ जाएगा। तो सबसे पहले आपको एक सेटिंग करनी पड़ेगी, जब आप विंडो 10 यूज़ कर रहे हो चाहे विंडो 11 यूज़ कर रहे हो, सबसे पहले आपको सेटिंग पे आ जाना है अपने कंप्यूटर के। जैसे ही आप सेटिंग पे आ जाओगे, यहाँ पे आपको एक पावर का ऑप्शन नजर आ जाता है। जैसे ही पावर पे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आपके स्क्रीन एंड स्लिप का ऑप्शन होता है। तो इसको जैसे ही ओपन करोगे, यहाँ पे आपका कुछ भी टाइमर हो सकता है पाँच मिनट बाद। जैसे आप कंप्यूटर यूज़ नहीं करते तो पाँच मिनट बाद वो अपने आप ही या तो शट डाउन हो जाएगा। तो मेरा ये कंप्यूटर मैंने इस पर सेट नहीं कर रखा, मैंने नेवर पे सिलेक्ट कर रखा, मतलब कि अगर मैं कंप्यूटर ना भी यूज़ करूँ तो वो ऑन ही रहेगा, कभी ऑफ नहीं होगा। तो आप ये कर लेना। इसके बाद आपको एक वेबसाइट में मैं आपको ले जाता हूँ, जैसे कि ये वाली वेबसाइट है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, आप इस पर आ जाना, ठीक है। इस पर जैसे आप क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको बड़ा सा स्क्रीन नजर आ जाएगा। यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन नहीं नजर आएगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे जो आपका राइट के यहाँ पे ऑप्शन नजर आ रहा है, राइट टॉप पे थ्री थ्री लाइन है, जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, ऐड को पहले कट कर देना और इसके बाद आप नीचे ड्रैग करोगे तो यहाँ पे ऑप्शन नजर आ जाता है। अगर आपके पास मैक है या विंडो है तो उसके लिए आप यूज कर सकते हो, यहाँ पे फ्री है, देख सकते हो। अगर आप फोन में यूज करोगे तो फोन के लिए बेसिकली क्या है, वो आईफोन के लिए अवेलेबल है, बट आईफोन के लिए वहाँ पे पेड है और एंड्रॉइड के लिए अभी अवेलेबल नहीं है। तो अभी हम पीसी में कर रहे हैं जो कि हमारा विंडो है, इस पर हम डाउनलोड जैसे ही क्लिक करेंगे ये हमारा जिप फाइल डाउनलोड हो जाता है। इसको देख लेते हैं हम कहाँ हमारा डाउनलोड हो रखा है। हमारे सी ड्राइव में डाउनलोड के ऑप्शन में डाउनलोड हो रखा है। इसको सबसे पहले हम एक्सट्रैक्ट करेंगे, खोल देंगे इस वाले फाइल को जो जिप फाइल है। जैसे आप खोल दोगे यहाँ पे दो फाइल आपके पास, ये तीन चार फाइल आ तीन फाइल आ जाएगी बेसिकली। तो आपको इसमें सबसे जो बीच वाला है इसी का काम है। इस वाले को फाइल को आपको करना क्या है, राइट क्लिक करना है और यहाँ पे ये विंडो 11 मैं यूज़ कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरे को एक ऑप्शन नजर आ जाता है शो मोर ऑप्शन। जैसे आप क्लिक करोगे तो ये सारा खुल जाता है। अगर आप विंडो 10 यूज़ कर रहे हो तो आपको राइट क्लिक करोगे तो सारा ऑप्शन यहीं पे नजर आ जाएगा। आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन नजर आ जाता है, यहाँ पे आपको इंस्टॉल पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इंस्टॉल पे क्लिक करोगे तो ये फर्स्ट टाइम कुछ ऐसा सेटिंग आ जाता है। अब आपको यहाँ पे यहाँ पे दिखा रखा है वेट, मतलब एक मिनट, यानी अगर आप एक मिनट तक अपना कंप्यूटर मतलब चलाओगे नहीं, अपना MOUSE हिलाओगे नहीं, मतलब कुछ भी चीज़ें आप करोगे नहीं, तो एक मिनट के अंदर में ये आपका स्क्रीन ऐसा नज़र आ जाएगा, ठीक है। और इसके बाद आपको यहाँ पे बस यही सारी चीज़ें सेटिंग करनी है। और यहाँ पे आप एक और चीज़ सेटिंग कर सकते हो, जैसे आप सेटिंग पे क्लिक करोगे और यहाँ पे आप इसका साइज वगैरह भी जैसे कम ज़्यादा कर सकते हो। यहाँ पे ये ब्राइटनेस का है, ब्राइटनेस भी कम ज़्यादा कर सकते हो, ये साइज भी कम छोटा बड़ा कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग में। तो मैं यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ही रखूंगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसके बैकग्राउंड में कुछ ये बॉक्स जैसा है, आप इसको हटाना चाहते हो तो यहाँ पे आप क्लिक करके हटा भी सकते हो। और ये जैसे बारह आवर का फॉर्मेट दिखाता है या चौबीस आवर का, जो अपने हिसाब से आप इसमें सेटिंग कर सकते हो। एक बार आप सेटिंग कर लेना, ओके पे क्लिक कर देना। उसके बाद ये कुछ ऐसा फाइनल आपका अप्लाई पे क्लिक करके ओके पे प्रेस कर देना। अभी आपके कंप्यूटर पे ये अप्लाई हो चुका है। अब आपको सिंपल से आपको यहाँ पे करना क्या है, इसको कट कर लेते हैं हम, क्योंकि इसको हम अपने कंप्यूटर में हमेशा के लिए यूज़ करेंगे। तो आप अपने सी ड्राइव में आ जाना और बेसिकली यहीं पे आके सिंपल इसको पेस्ट कर देना, जिससे ये हमेशा आपके सी ड्राइव में ही रहे, डाउनलोड वाले ऑप्शन में ना रहे। तो आप देख सकते हो, अब आप अपने कंप्यूटर पे एक मिनट बाद अगर आपका MOUSE ना चलाओगे तो ये आपके स्क्रीन पे नजर आ जाएगा, काफ़ी अच्छा लुक लगेगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कर देना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना। इसी टाइप का कंटेंट अगर आप देखना चाहते हो इंटरनेट से रिलेटेड तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना।